हेलो एंड नमस्कार एवरीवन, मेरा नाम है दीपाली कौल। मेरे चैनल Imraamaa Tarot पे आने के लिए थैंक यू सो मच। आप में से जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं, पहली बार मेरी रीडिंग्स चेकआउट कर रहे हैं, वेलकम। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा गाइज। अब देखिए, ये एक जनरल रीडिंग है for the next 10 days starting from sixteen of Feb to twenty fifth of Feb. इस रीडिंग में हमारा मेन फोकस होगा करियर पे एंड फाइनेंसेस पे। करियर, प्रोफेशन, स्किल जिसके थ्रू आप पैसे कमाते हैं, आपका कोई बिजनेस हो गया, प्रोजेक्ट्स, डीलिंग्स कुछ हो गई, फाइनेंसेस, मनी, वेल्थ, वो हमारा मेन फोकस होने वाला है। उसके अलावा अगर कोई और मैसेजेस भी आ जाते हैं तो बहुत बढ़िया। आइए स्टार्ट करते हैं। यूनिवर्स प्लीज बताइए Pisces के लिए क्या करियर रिलेटेड मैसेजेस हैं for the next 10 days, 16 to 25 Feb, career related messages for Pisces. Okay Pisces, हमारे पास फाइव ऑफ कॉइन्स है। टॉरस या वर्गो या कैप्रिकॉन कोई इंपॉर्टेंट हो सकता है नेक्स्ट 10 डेज के लिए। um, हो सकता है इस इंसान के थ्रू आपके करियर में कुछ चेंजेस uh, आ रहे हो। uh, मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी हो सकती है आपको अपने करियर में। uh, हो सकता है आपको आपका करियर उतना अच्छा ना कर रहा हो जितना बाकी लोगों का कर रहा है, या फिर मे बी टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन से आप कंपैरिजन कर रहे हैं, आप सोच रहे हैं यार इसका तो बहुत अच्छा चल रहा है, मेरा अच्छा नहीं चल रहा, ये तो बहुत पैसे कमा रहा है, मैं पैसे नहीं कमा रहा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कुछ कंपटीशन है, मतलब कंपटीशन नहीं बोलेंगे, कंपैरिजन, दिमाग में ही कंपैरिजन है कि, और उस कंपैरिजन की वजह से फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी है, पैसे की कमी की वजह से फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी है। शायद आपके काम में आपको उतना पैसा नहीं मिल पा रहा है एंड इस वजह से आप थोड़ा इनसिक्योर रहते हैं क्योंकि बाकी लोग आपके आसपास कमा रहे हैं। थोड़ा आपने अपने आप को अकेला करके रखा है। शायद आपका काम ऐसा है कि आपके खुद का अकेले का ही काम है, कोई और टीम मेंबर नहीं है, कोई बिजनेस हो सकता है या फिर कुछ ऐसे प्रोजेक्ट कर रहे हैं या फ्रीलांसर हैं आप, बट अकेले का ही काम है, तो आइसोलेशन में बैठे रहते हैं आप, काम करते रहते हैं एंड उतना कमा भी नहीं रहे हैं एंड थोड़ा सा वैसी वाइब दिख रही है। नेक्स्ट 10 डेज में भी थोड़ी ऐसी ही वाइब रहेगी। मे बी किसी चीज में 0.1% शायद पैसे का नुकसान भी हो जाए। आप किसी को फ्री में कोई चीज करके दे दें, फ्रीलांसर हैं, दूसरा इंसान आपको पैसे ना दे, प्रॉमिस करने के बावजूद पैसे ना दे, ऐसा भी हो सकता है। अ, देखते हैं फाइनेंस रिलेटेड क्या मैसेजेस है, मनी रिलेटेड क्या मैसेजेस है Pisces के लिए for the next 10 days, 16 to 25 Feb, money related messages for Pisces.
Seven of swords, Gemini या लिब्रा या एक्वेरियस कोई सिग्निफिकेंट हो सकता है इंसान आपकी लाइफ में uh, जो आपको मैनिपुलेट करे। मुझे ऐसा लग रहा है कोई दूसरा इंसान आपको मैनिपुलेट करेगा ये बिलीव करवाने में या एक कहते हैं ना डीमोटिवेट करने में uh, कि अरे तुमने अभी तक तुम इतना भी नहीं कमाते हो, you know like तुम अभी तक इतना आगे नहीं निकले हो। एंड जब आप सुनो तो आप एकदम से वो हो जाओ। uh, वैसे आप सही चल रहे हो अपने काम में, अकेले का काम है आपका, uh, कोई किसी से इंटरेक्शन या कुछ नहीं है, बट मे बी आप डिमोटिवेट हो जाओ और एकदम से फाइनेंशियली इनसिक्योर हो जाओ कि अरे यार हाँ बाकी तो कितना कमा रहे हैं, मैं तो कुछ नहीं कमा रहा। एंड यही इंसान शायद आपको मैनिपुलेट करके आपके पैसे का जो फाइनेंशियल लॉस है ये ही करने की कोशिश कर सकता है। मुझे मैनिपुलेशन दिख रही है, मुझे झूठ सच दिख रहा है, मुझे आ, दिख रहा है कि कोई आपको बोले कि यहाँ इन्वेस्ट करो ये बहुत सही है और आप इन्वेस्ट करो और लॉस हो जाए। तो मुझे वैसी चीज दिख रही है, कोई आपसे कहीं सिग्नेचर ले सकता है, आ, पैसे वापस दूंगा अभी दे दे भाई, वैसे वाली चीज भी हो सकती है और वापस ना मिले। तो मुझे कुछ बहुत अच्छी एनर्जी नहीं आ रही है। आ, पैसे एंड करियर को लेकर मुझे ऐसा लग रहा है कोई सेकंड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, कोई और इन्वॉल्व होगा आपकी लाइफ में, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन या जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, एंड वो आपको डिमोटिवेट कर सकते हैं अपने काम को लेकर, एंड स्पेशली काम से कम पैसा आ रहा है, तुम कितना कमा रहे हो, तुम इतना भी नहीं कमा रहे, उस चीज को लेकर थोड़ा ज्यादा कॉन्शियस कर सकते हैं आपको वो। आप उसको अवॉइड कर सकते हैं कॉन्शियस होने को। आप उनको ये बोल सकते हैं कि हाँ मुझे पता है मैं कम कमा रहा हूं, तो दी एंड, पीरियड, खत्म चीज। आप उस इंसान को आगे अपने आप को मैनिपुलेट करने ही मत दो। आपको पता है आप कम कमा रहे हो और बोल दो कि हाँ मुझे पता है, आगे क्या हुआ। तो you know like थोड़ा सा आपको उस तरीके से चलना पड़ सकता है। नेक्स्ट टेन डेज में देखते हैं क्या मैसेजेस हैं, जनरल मैसेजेस क्या हैं पाइसेस के लिए, career, health, wealth, life, education, money, क्या messages. Candle, you will be shown the way, रास्ता दिखाया जाएगा आपको। पाइसेस हो सकता है आप कहीं लॉस्ट हैं, आपने काम स्टार्ट कर लिया है बट आपको ये नहीं पता कि बिजनेस या अपना काम या कोई चीज जो आप अकेले कर रहे हैं वो शुरुआत तो कर ली है बट आगे कैसे बढ़ना है, ग्रो कैसे करना है, रास्ता दिखाया जाएगा। बट उस रास्ते पे चलना है या नहीं चलना है, वो पहला कदम टुवर्ड्स that रास्ता वो आपको खुद लेना है, ठीक है। वो यूनिवर्स धक्का नहीं दे सकते हैं, धक्का देंगे तो फिर आ जाएगा टावर मोमेंट, वो फिर सब आप घबरा जाते हैं कि टावर मोमेंट आ गया। तो रास्ता आपको दिखाया जाएगा, ठीक है, अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, you will be shown the way. Universe please बताइए life, career, health, wealth, money, education messages for Pisces for the next ten days.
Rooster, arrogant, boastful person you should not cross. मैंने आपको बोला कोई एक दूसरा इंसान इन्वॉल्व हो सकता है जो एरोगेंट, जो शो ऑफ करता है, जो आपसे जलता है, उसको नहीं पसंद कि आप जो कर रहे हो, जैसे आगे बढ़ रहे हो, तो हो सकता है वो आपको आपकी राह से भटकाने की कोशिश करे। आप इसमें एटलीस्ट जो यूनिवर्स की तरफ से मैसेज आ रहा है वो ये है कि पंगे मत लीजिएगा, ठीक है। कोई उल्टा जवाब देने की जरूरत नहीं है, कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस ये बोलिए हाँ मुझे पता है मैं कम पैसे कमाता हूँ, हाँ ठीक है, ओके, लाइक ओके, हाँ ओके, और करके निकल लीजिए वहां से। इस, इसको ज्यादा ट्रिगर मत करिएगा इस इंसान को, ये कैपेसिटी रखते हैं और बुरा करने की, ठीक है। तो इस इंसान से ज्यादा बहसम बहसी मत करिएगा मेरे हिसाब से तो। Pisces, life, career, health, wealth, money, education. Elephant, a long journey, either physical or mental, will leave you wiser at the end. Um, I think Pisces आपकी लाइफ में ना थोड़ा सा जो मैसेज आ रहा है यूनिवर्स की तरफ से वो ये है कि या तो आप बहुत ट्रैवल करे हैं, बहुत जगहों पे रहे हैं, अलग-अलग जगहों पे, और उससे हुआ क्या है, हर जगह पे रहना, वहां का तौर तरीका सीखना, अलग-अलग कल्चर के हिसाब से रहना, एक घर का ध्यान रखना, घर के खर्चों का ध्यान रखना कि कौन सी चीज मेड को देना है, रेंट देना है, फलाना ढमकाना, और ग्रोसरीज है, तो एक फाइनेंशियल प्लानिंग आती है ना इंसान को, घर संभालना आता है। तो मुझे ऐसा लग रहा है एक लॉन्ग जर्नी आपने ट्रैवल करी है, जिस वजह से वो मेंटल भी हो सकती है, वो फिजिकल भी हो सकती है, जिस वजह से आप बहुत समझदार हो गए हो, ठीक है। नेक्स्ट टेन डेज में आपकी वो जो समझदारी है, जो आपने इतने सालों में खुद एक कहते हैं ना आप इवॉल्व हुए हो, टाइम के साथ ग्रो हुए हो, आई थिंक वो काम में आ रही है नेक्स्ट टेन डेज में, क्योंकि uh, शायद इस इंसान से डील करते टाइम वो जो विजडम है आप वो यूज करोगे, बट uh, आप और वाइज होते दिख रहे हैं। देखते हैं चार्म्स के थ्रू क्या मैसेजेस हैं। यूनिवर्स प्लीज बताइए पाइसेस के लिए क्या मैसेजेस हैं next ten days. Letter Y, किसी का नाम, सरनेम, सिटी, कंट्री, लोकेशन कुछ हो सकता है, देखिएगा। यूनिवर्सिटी ब्लॉक हो सकता है। पैटर्न्स ब्रेक करने हैं आपको, पैटर्न्स ब्रेक करने हैं, कंफर्ट जोन से बाहर निकलना है। चीजें, एक जो आपका ढर्रा बैठा हुआ था चीजें करने का, एक किसी एक पर्टिकुलर तरीके से आप चीजें करते थे, उसी पैटर्न को आप स्टिक करते थे, या तो इमोशनल डिपेंडेंसी हो गई, ज्यादा गुस्सा आना हो गया, इम्पेशंस हो गया, जो भी है, लाइफस्टाइल चेंजेस हो सकते हैं, करने की जरूरत हो सकती है। लेट उठते हैं, एक्सरसाइज नहीं करते हैं, गंदा खाते हैं, गंदा पीते हैं, तो पैटर्न्स ब्रेक करिए।
बिल से बाहर निकलिए, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने की जरूरत है। अगर आप बिल में घुसे रहेंगे तो आप बाहर की दुनिया नहीं देख पाएंगे और आपको बिल की दुनिया ही दिखेगी और फिर आपको लगेगा कि यार यूनिवर्स मेरी लाइफ में कुछ अच्छा क्यों नहीं करता है। कंफर्ट जोन से बाहर निकलने की जरूरत है। यहाँ पे पूरा सपोर्ट दिख रहा है, एंजल्स का, गाइड्स का, एंसेस्टर्स का पूरा सपोर्ट दिख रहा है मुझे। गाइडेंस दिख रही है। क्रिश्चियन हो सकते हैं आप या आपके पार्टनर, या कुछ क्रिश्चियन लोकेलिटी हो सकती है। um, पैसा आता दिख रहा है, डेफिनेटली पैसा आता दिख रहा है, बट उसके साथ एक मैनिपुलेटिव इंसान भी दिख रहा है जो कि रेडी है वो पैसा गंवाने के लिए, ठीक है। आपका पैसा नुकसान और उसका लॉस करने के लिए वो रेडी है, तो वो थोड़ा सा प्रिकॉशन आपको लेनी पड़ेगी। बट यस, मोर और लेस मेरे पास यही मैसेजेस थे यूनिवर्स की तरफ से pisces. अगर आपको रीडिंग पसंद आई, you know the drill, like करिए वीडियो, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल Imraamaa Tarot को और पार्ट बनिए मेरी प्यारी सी Imraamaa फैमिली का। Thank you, bye.